प्यारे बच्चों, मैं आशीष अग्रवाल आप सभी का स्वागत करता हूं विद्या क्लासेस में। बच्चों, आज हम 11th class की Physics पढ़ रहे हैं और 11th class की Physics में बच्चों जो हमारी यूनिट नंबर टू चल रही है, ठीक है, उसके अंदर हमारा जो बच्चों चैप्टर जाएगा आपका पहला, वैसे एनसीईआरटी की किताब के अकॉर्डिंग जो आपका जो चैप्टर जा रहा है बच्चों आपका ये ये दूसरा चैप्टर जा रहा है और जो आपका न्यू पैटर्न रहा है इस सत्र के लिए 2023 और हम अगर हम बात करें 2024 के लिए, ठीक है, तो इसमें हमारे वैसे तो चैप्टर नंबर थर्ड था आपका ये, पर आपकी टू बन चुका है, ठीक है, सरल रेखा में गति। और आज का जो बच्चों ये लेक्चर होने वाला है आपका, ये लेक्चर नंबर टू रहेगा, ठीक है। तो चलिए बच्चों इसमें देख लेते हैं। इससे पहले अगर हम बात करें बच्चों इस लेक्चर में, इस लेक्चर में बच्चों अगर हम बात करें तो हम इस लेक्चर में पढ़ चुके हैं कि दूरी क्या होती है, यानी कि डिस्टेंस क्या होती है ना। डिस्टेंस मतलब कि यदि कोई वस्तु गतिशील अवस्था में है तो उसके द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने में तय किए गए पथ की लंबाई को बच्चों दूरी कहते हैं। हमने विस्थापन पढ़ लिया था, पढ़ लिया था बच्चों डिस्प्लेसमेंट इससे पहले वाले लेक्चर में, लेक्चर नंबर वन में, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट क्या पढ़ा था हमने कि किसी गतिशील वस्तु की प्रारंभिक और अंतिम स्थिति के बीच की डिस्टेंस यानी दूरी को यहाँ पर बच्चों विस्थापन कहते हैं। विस्थापन यहाँ पर बच्चों एक सदिश राशि थी, दूरी यहाँ पर आपकी अदिश राशि थी, दोनों का मात्रक बच्चों मीटर ही रहा, रहता है, ठीक है, या रहेगा। क्लियर है। इसके बाद बच्चों एक बार आपके याद रहा हमने वेग पढ़ लिया था, फिर हमने चाल पढ़ ली थी, ठीक है। तो बच्चों आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो त्वरण पढ़ने वाले हैं, यानी कि एक्सेलरेशन पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो देखिए बच्चों इसमें क्या होता है, यानी कि वेग परिवर्तन की दर को बच्चों सिंपली हम यहाँ पर कहते हैं त्वरण, ठीक है। यानी कि अगर वेग बदलता है समय के साथ में तो उसको उस वस्तु में जो उत्पन्न होता है उसको त्वरण कहा जाता है, ठीक है। और नॉर्मली जो त्वरण उत्पन्न होता है किसी वस्तु में वो बल के माध्यम से होता है कि किसी वस्तु पर जब बल लगाते हैं तभी उसका वेग में परिवर्तन आता है। क्योंकि न्यूटन का जो लॉ है आपका पहला फर्स्ट जो लॉ आपका है न्यूटन का नियम, वो ये कहता है कि यदि कोई वस्तु गतिशील अवस्था में तो गतिशील अवस्था में रहेगी और यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में तो विराम अवस्था में रहेगी। तो यानी कि किसी वस्तु का जो वेग बदलेगा वो तभी बदलेगा बच्चों कि जब उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई किया जाएगा, ठीक है। तो जैसे हम देखते हैं यहाँ पे कि हमारे चारों ओर अधिकांश वस्तुएं जैसे साइकिल होगी आपका, है ना, कार होगी, बस होगी, ठीक है, ट्रेन आदि असमान गति करती रहती हैं, कभी मतलब तेजी से चलती हैं, कभी स्लो चलती हैं, है ना। जैसे आप जानते हैं कि देखा होगा आपने कि अगर आपके पास में साइकिल आप चला रहे हैं, कोई खुरदरा स्थान आपके यहाँ सड़क आ जाती है तो उस पर आप स्लो चलाते हैं उस पर, है ना। और जैसे आपको दिखाई देता है कि बाहर बिल्कुल एकदम सड़क प्लेन है, है ना, और कोई उस पर आ नहीं रहा तो एकदम आप पैडल बहुत तेजी से मारने स्टार्ट करते हो तो गाड़ी की स्पीड आपकी बढ़ जाती है। तो असमान गति का मतलब यहाँ पर यह है कि कभी कम कभी ज़्यादा, कभी तेज कभी स्लो, इस तरीके से आपकी गति वहाँ पर होती रहती है। अर्थात इन वस्तुओं का वेग समय के अनुसार परिवर्तित होता रहता है, है ना, मतलब कांस्टेंट नहीं रहता, समय के हिसाब से बदलता रहता है। जैसे आप देखा होगा यहाँ पे कार आप चला रहे हैं कि कोई व्यक्ति सामने आ गया तो ब्रेक मारने पड़ जाते हैं तो अस्सी की जो स्पीड होती है बच्चों वो एकदम जीरो पे चली जाती है, है ना। और जैसे वो व्यक्ति चला जाता है फिर एक्सीलेटर देते हैं तो जीरो से वो सौ भी चली जाती है। तो वेग समय के हिसाब से बच्चों बदलता रहता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है बच्चों आपके?
इन वस्तुओं की गति त्वरित गति है ना, एक्सेलरेट मोशन कहलाती है। वस्तुओं के वेग में यह परिवर्तन उसके वेग के परिमाण यानी कि चाल, ठीक है, उसकी दिशा अथवा दोनों में परिवर्तन के कारण होता है, ठीक है। अगर आपकी दिशा बदल रही है तो उसका मतलब वहां पर भी बच्चों वेग ही उत्पन्न होगा, ठीक है। बातें समझ आ पा रही हैं बच्चों आपके? चलिए अगर यहाँ पे बातें क्लियर हो पा रही है तो आगे चल लेते हैं। समय के साथ वस्तु के, समय के साथ वस्तु के वेग परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं बच्चों? त्वरण कहते हैं, है ना। त्वरण बच्चों आपकी कैसी राशि होती है? सदिश राशि होती है। तो फॉर्मूला बच्चों आप देखें यहाँ पर आपका आ जाता है वेग परिवर्तन बटे समय अंतराल। अब वेग परिवर्तन बटे समय अंतराल का मतलब है कि यहाँ पर अगर इसको देखते हैं बच्चों उसका मात्रक जाता है मीटर पर सेकंड, है ना, और समय का मात्रक बच्चों आपका फिर से सेकंड हो जाता है, ठीक है। तो आपका ओवरऑल हो जाता है बच्चों मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो जैसे हमने लिख रखा है बच्चों कि ऐसे पद्धति में जो उसका मात्रक होता है बच्चों मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। अगर आपको कहीं नजर आता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, इसका मतलब बच्चों वहां पर आपको त्वरण का मान दे रखा है, ठीक है। और उसका जो वी में सूत्र होता है बच्चों वो एल टी माइनस टू होता है। चूंकि मीटर के लिए बच्चों एल आ जाएगा, समय के लिए आपका टी आ जाएगा, चूंकि समय दो नीचे है, एक समय ये रहा, एक समय ये रहा, दो हो गए ना, नीचे है, ऊपर जाएंगे तो माइनस हो जाएंगे, इसलिए टी की पावर माइनस के बच्चों दो लग जाता है, ठीक है। यदि वस्तु का वेग समय के साथ बढ़ता है, यदि वस्तु का वेग समय के साथ बढ़ता है, यानी कि यदि आपकी कोई गाड़ी रुकी हुई जीरो से पचास, पचास से अस्सी, अस्सी से सौ पे जाती है, यानी कि वेग बढ़ रहा होगा समय के साथ, जैसे समय बढ़ेगा बच्चों उस केस में वेग बढ़ रहा है, तो तब आपका जो त्वरण उत्पन्न होगा उसमें बच्चों वो पॉजिटिव वो लिया जाएगा, ठीक है। और यदि वस्तु का वेग समय के साथ घटता है, घटना मतलब जो अस्सी की स्पीड पर चल रही थी गाड़ी या सौ की स्पीड पर बच्चों चल रही थी, जैसे ही ब्रेकर आते हैं या कोई व्यक्ति जाता है, ये है ना, ये आपकी रेड लाइट हो जाती है, जैसे उसको हम रोकने का कोशिश करते हैं तो ब्रेक मारते हैं, तो जो गाड़ी बहुत तेजी से बच्चों चल रही थी, जो एक सौ बीस की स्पीड से गाड़ी चल रही थी, वो धीरे धीरे करके स्लो होने लगती है और जीरो के पास आ जाती है। तो समय बढ़ रहा है लेकिन उसका वेग धीरे धीरे कम हो रहा है। तो उस केस में जो बच्चों त्वरण वहां पर आएगा उसको हम यहाँ पर वो त्वरण ऋणात्मक होता है और उसे हम यहाँ पर बच्चों मंदन कहते हैं, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर बातें समझ आ पा रही है कि त्वरण हमारा क्या होगा। चलिए अगर त्वरण आपके समझ में आ चुका है बच्चों तो आगे चल लेते हैं। <clears throat> त्वरण यहाँ पे बच्चों दो प्रकार का होगा। नंबर एक आपका यहाँ पर एक समान त्वरण, ठीक है, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, ठीक। तो एक किस प्रकार का होगा बच्चों? यदि वस्तु के वेग में समान समय समान समय अंतरालों में समान वृद्धि अथवा कमी होती है, समान वृद्धि अथवा कमी होती है, तब वस्तु का त्वरण, तब वस्तु का त्वरण एक समान त्वरण वस्तु की गति, तब वस्तु का त्वरण एक समान त्वरण वस्तु की गति एक समान त्वरित गति, त्वरित गति कहलाती है, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों हम यहाँ पर देख पाएंगे एक समान त्वरण तथा वस्तु की गति एक समान त्वरित गति कहलाती है, ठीक है। यानी कि समान समय अंतरालों में यदि उसमें समान वृद्धि होती है या समान कमी होती है, उस केस में वहां पर जो त्वरण उत्पन्न होगा बच्चों उसे एक समान त्वरण कहेंगे, ठीक है।
उदाहरण के लिए देखें यहाँ पे, गुरुत्व के कारण, गुरुत्व के अंतर्गत या गुरुत्व के कारण मुक्त रूप से गिरती हुई वस्तु की गति पृथ्वी तल के निकट एक समान त्वरित गति में होती है, ठीक है। अब दूसरा आपका होगा यहाँ पर बच्चों आपका असमान गति कह दो या असमान त्वरण कह दो या परिवर्तित त्वरण कह दो, ठीक है। यदि वस्तु के वेग में समान समय अंतरालों में असमान वृद्धि अथवा कमी होती है तब वस्तु का त्वरण असमान या परिवर्तित त्वरण कहलाता है और वस्तु की गति बच्चों आपकी असमान त्वरित गति कहलाती है, ठीक है। जैसे अगर मान लो आपके सामने रोड खाली मिलती है, है ना, और जीरो से जब आप गाड़ी को स्पीड को बढ़ाते हैं, एक्सीलेटर देके जीरो से पचास करते हैं, मान लेते हैं जीरो से पचास तक जाने में आपको दो सेकंड का समय लगता है, ठीक है, और पचास से मान लो अगर आपको सौ जाना हो तो फिर आपको एक सेकंड का समय लगता है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि समान समय है, यानी कि समान समय अगर हम यहाँ पर बात करें कि दो सेकंड सपोज सपोज अगर आप ऐसे लेके चलते हैं यहाँ पे, आपके पास मान लेते हैं कि यहाँ पर कोई गाड़ी है वाली, ठीक है, यहाँ पर मान लेते हैं कि आपके पास कोई गाड़ी है, ठीक, और ये कोई गाड़ी आपकी जब चल रही है बच्चों तो उसकी जो स्पीड होगी हम मान के चल लेते हैं कि यहाँ पे ये रुका हुआ रुकी हुई गाड़ी होगी तो यहाँ पे इसका वेग जीरो रहा होगा और समय बच्चों यहाँ पे इसका कितना रहा होगा, जीरो। हम यहाँ पर कह सकते हैं जो समय इसका रहा होगा वो जीरो सेकंड रहा होगा, ठीक है। तो जैसे ही एक्सेलेरेट करती है बच्चों और आगे की तरफ जब चलती है तो मान लेते हैं कि गाड़ी जब यहाँ पर आ जाएगी इस पोजीशन में बच्चों, यहाँ पर आपकी गाड़ी वाली आ जाती है, ठीक है। तो हम इसका जो वेग होगा समय मान के चल लेते हैं कि यहाँ पे जब जाएगा, ये पॉइंट ए मान लेंगे, ये पॉइंट आपका बी मान के चल लेंगे, और यहाँ पे जब पहुँचने में इसको मान लेते हैं कि दो सेकंड का समय लगता है, और इस केस में जो यहाँ पे इसका वेग आ जाता है वो बच्चों मान लेते हैं पचास मीटर पर सेकंड का वेग इसका आ जाता है, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम यहाँ पे बच्चों बात कर लेते हैं कि ये और आगे की तरफ जब चलती है, और आगे की तरफ जब चलती है बच्चों, तो गाड़ी मान लेते हैं कि यहाँ पर आ जाती है स्थिति में यहाँ पर ये वाली, ठीक है। और यहाँ पर समय जो आपका लिया था वो दो सेकंड का लिया जाता है, लेकिन इसकी स्पीड जो बच्चों यहाँ पर हो जाती है वो 120 हो जाती है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखें कि वो एक्सीलेटर को बढ़ा रहा होगा ना, तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि समान समय में समान वेग में जो परिवर्तन आएगा, परिवर्तन कितना आ रहा है बच्चों यहाँ पे पचास से जीरो से अगर देखें यहाँ पे तो यहाँ पचास से यहाँ पे जीरो, तो अब तो वेग में परिवर्तन कितना है पचास माइनस जीरो बटे समय कितना हो गया दो माइनस जीरो, तो ये आपका आ जाएगा पचास बटे दो कट के आपका जाएगा पच्चीस। तो इस स्थिति में जो वेग बीच में आएगा यहाँ से, यानी कि ए बी की अगर हम बात करें तो अगर ये पॉइंट बच्चा आपका सी वाला होगा तो ए बी के बीच में जो वेग आएगा आपको आएगा पच्चीस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। जबकि दूसरी स्थिति में अगर देखें बच्चों बी वीसी है ना। तो आपका जो वेग है बच्चों वहाँ पे वो 120 है, यहाँ पे आपका 50 है, बटे में आपका समय जाएगा दो माइनस के, है ना। मान लेते हैं यहाँ चार सेकंड का समय लगता है ना, तो चार आपका चार, चार माइनस के दो जाएगा तो आपके पास आ जाएगा बच्चों सत्तर बटे दो, काट के आपके पास आ जाएगा पैंतीस मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो इस तरीके से हम बच्चों हम यहाँ पर कह सकते हैं कि समान समय अंतरालों में जब असमान वेग में परिवर्तन होता है तो उस केस में आपकी जो गति कहलाती है बच्चों वो परिवर्तित त्वरण कहलाएगी, ठीक है। बात क्लियर होगी। चलिए अगर बच्चों यहाँ पे बच्चों आपकी बात क्लियर हो जाती है तो उसके बाद हम यहाँ पे देख लेते हैं कि त्वरण कितने प्रकार का होता है। तो त्वरण यहाँ पे मोस्टली आपके दो प्रकार का दिखाया गया, एक औसत त्वरण दिखाया गया यहाँ पे, कैसे, परिवर्तित त्वरण से गतिशील वस्तु के किसी निश्चित समयांतराल में वेग परिवर्तन तथा समयांतराल का अनुपात औसत त्वरण कहलाता है, ठीक है। कि मान लिया आपने कि गतिमान किसी वस्तु का जो समय होगा टी वन, उस पर आपका जो वेग होगा वी वन होगा और टी टू समय पर जो आपका वेग होगा वो वी टू हो जाएगा, तब वस्तु का जो औसत त्वरण होगा बच्चों दोनों का रेशियो निकालेंगे, यानी कि एवरेज आपकी वैल्यू निकल कर जाएगी। तो एवरेज को हम यहाँ पे डेल्टा से इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। मात्रक आपका ये बच्चों वही रहेगा, क्या, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। और तात्क्षणिक त्वरण जब समय में परिवर्तन बहुत कम हो, यानी कि समय आपका अति सूक्ष्म हो, है ना, परिवर्तित त्वरण से गतिशील किसी वस्तु का किसी क्षण विशेष त्वरण उस तात्क्षणिक त्वरण कहलाता है, ठीक है। यहाँ पे दिखा रखा है बच्चों आपका delta T tends to zero, यानी कि समय में परिवर्तन इतना सूक्ष्म हो, इतना सूक्ष्म परिवर्तन हो रहा हो कि वहां पे जो त्वरण में एकदम चेंज आएगा उसको बच्चों यहाँ पे तात्क्षणिक त्वरण कहा जाएगा, ठीक है। चलिए बच्चों, तो सिंपल से बस इसमें बच्चों लिमिट ले ली जाती है और लिमिट लेके यहाँ पे इसकी वैल्यू को चेंज कर लेते हैं। और जैसे बच्चों यहाँ पे लिमिट ले लेते हैं तो हम यहाँ पे इसको कह सकते हैं कि जो आपका अवकलन होगा ये इसको दो बार यानी कि टू टाइम आपको डिफरेंशियल करना होगा, किसका, डिस्टेंस का। जैसे आप टू टाइम डिफरेंशियल करेंगे इसका बच्चों अवकलन करेंगे तो आपको यहाँ पे सीधा सीधा आपको अवकलन मिल, सॉरी त्वरण मिल जाएगा, ठीक है। ये आपको त्वरण हो जाएगा ना। चलिए अगर यहाँ पे बच्चों आपकी बात क्लियर हो जाती है तो अब आगे चल लेते हैं। अब जब आगे चलते हैं बच्चों तो यहाँ पे आपको ग्राफ की स्टडी करनी होगी और ग्राफ से रिलेटेड बच्चों आपके क्वेश्चंस एग्जाम पूछ लिए जाते हैं। ग्राफ यहाँ पे बच्चों आपके दो तरह के होंगे, एक वीटी ग्राफ होगा और एक आपका होगा एक्सटी ग्राफ। एक्सटी ग्राफ यानी कि एक्स यहाँ पे दूरी लेके चलेंगे। अगर मान लो आपसे बोला जाए कि एक्सटी ग्राफ आपके पास में है, है ना, तो एक्सटी ग्राफ में बच्चों टी आपका समय होगा, एक्स आपकी डिस्टेंस होगी। तो एक्सटी ग्राफ में हम जब स्टडी करते हैं तो उसमें देखते हैं कि क्या पोजीशन बन सकती है समय के साथ परिवर्तन में, दूरी में या विस्थापन में क्या परिवर्तन आएगा, ठीक है। तो देखिए इसको अब हिंदी में बच्चों बोलते हैं स्थिति समय ग्राफ, इंग्लिश में इसको बोलते हैं बच्चों पोजीशन टाइम ग्राफ, ठीक है।
कोई दिक्कत बच्चों? चलिए, किसी वस्तु की गति को उसके स्थिति समय ग्राफ द्वारा व्यक्त कर किया जा सकता है और इसके लिए समय को आपको जो टी होगा बच्चों आपको एक्स एक्सिस पर लेना है और वस्तु की जो स्थिति होगी बच्चों आपको उसे वाई एक्सिस पर लेना है। तो इसलिए हमने यहाँ दिखा रखा, अगर आप देख पाए बच्चों की आपका ये वाला एक्स एक्सिस हो गया और ये वाला बच्चों आपके पास वाई एक्सिस हो गया। वाई एक्सिस पे बच्चों हमने एक्स को लिया है है ना, एक्स यानी कि इसकी स्थिति, और एक्स स्थिति पे क्या, सॉरी एक्स एक्सिस पे बच्चों हमने क्या लिया है, समय टी ले रखा है। तो जैसे जैसे बच्चों आपका समय बढ़ता है वैसे वैसे आपके बच्चों डिस्प्लेसमेंट यानी कि दूरी बढ़ जाती है, ठीक है। और दूरी में बच्चों जो आपका, अगर बच्चों मान के चलें कि टी वन समय पे आपका विस्थापन वाई एक्स वन था, ठीक है, और टी टू समय पे आपका विस्थापन एक्स टू हो जाता है, तो जैसे इसको बच्चों मिलाते हैं समय बढ़ रहा होगा तो उस केस में स्थिति आपकी बढ़ जाती है। तो जब इस लाइन को यहाँ पे मिलाते हैं बच्चों, इस लाइन को जब ये मिलाते हैं तो जो आपका ए बी होगा वो ढाल बन जाते हैं, और जो ए बी ढाल होती है बच्चों, हम यहाँ पर कहते हैं कि एक्स टी ग्राफ में जो ढाल होती है बच्चों वो किसको प्रदर्शित करती है, चाल को, चाल या वेग, चाल या वेग कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर आप दूरी की बात करेंगे तो वेग आएगा, सॉरी चाल आएगी, लेकिन अगर आप विस्थापन की बात करेंगे बच्चों तो फिर वेग आएगा, ठीक है। बात समझ में आ रही? चूंकि चाल आपकी अदिश राशि होती है, वेग आपकी सदिश राशि होती है, दोनों ढाल है। ढाल को निकालने का तरीका होता है बच्चों, जिसको हम यहाँ पे बोलते हैं प्रवणता, है ना, एम से इसको रिप्रेजेंट करते हैं, एम से बच्चों इसको रिप्रेजेंट करते हैं और इसको लिखते हैं is equal to tan theta. Tan बराबर बच्चों आपको होता है बच्चों यहाँ पे लंब बटे आधार, ठीक है। अब उस केस में जब बच्चों यहाँ पे देख लेते हैं पॉइंट आपका आपका सी हो जाएगा, तो यहाँ पे आपका जो आपका लंब आएगा वो आपका बी सी आ जाएगा और आपका आधार हो जाएगा बच्चों ए से लेके सी तक का। तो ए से सी तक की जो वैल्यू आपके निकल कर आएगी उसको हम यहाँ पर बच्चों कह सकते हैं कि वस्तु का ये वेग होगा, यानी कि ये वी को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। कोई दिक्कत? तो चलिए बच्चों देख लेते हैं ग्राफ के बारे में। जैसे पहला ग्राफ आपके सामने आता है बच्चों कि स्थिति समय ग्राफ गति का विश्लेषण अगर हम यहाँ पे करते हैं तो यहाँ पे आपको दिखा रखा है बच्चों ये वाला आपके एक्स एक्सिस होगी, ठीक है, ये वाली आपके बच्चों वाई एक्सिस होगी, और ये हमें दिखाता है कि यदि आपका समय इंक्रीज हो रहा है लेकिन उसकी पोजीशन अगर यहाँ पे थी बच्चों, पोजीशन चेंज नहीं हो रही है, और पोजीशन चेंज जब ना हो उस केस में आप यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे बच्चों कि ये जो लाइन थी आपकी, ये लाइन आपकी केवल इसी तरीके से आगे की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही होगी, और जब ये आगे की तरफ ऐसी बढ़ती हुई नजर आएगी इसका मतलब ये होगा कि वो व्यक्ति जिस जगह पर है वो वहीं पर रुका हुआ है, वहीं पर खड़ा हुआ है, है ना, लेकिन समय अपने हिसाब से इंक्रीज कर रहा है, एक सेकंड, दो सेकंड, तीन सेकंड, है ना, समय बढ़ रहा है। तो जब समय बढ़ रहा हो और उसकी स्थिति ना बदल रही हो तो उस केस में उसका वेग अगर उसका वेग की बात करें बच्चों तो उसका वेग जो होता है बच्चों वो जीरो हो जाता है, यानी कि वो रुका हुआ, यानी कि वो स्थिर अवस्था में होगा। समय बढ़ रहा है परंतु उसकी स्थिति ना बदले तो उस केस में बच्चों हम क्या समझ सकते हैं कि वो वस्तु या वो व्यक्ति आपका रुका हुआ होगा, उस केस में उसका वेग जो होगा वो जीरो हो जाएगा, ठीक है। जब वस्तु विराम अवस्था में होगी तो यानी कि वो वस्तु आपकी कैसी होगी बच्चों, विराम अवस्था में होगी, और जब वो विराम अवस्था में होगी तो समय के समांतर ही आपको वो ग्राफ नजर आएगा। तब स्थिति समय ग्राफ अक्ष, तब स्थिति समय ग्राफ समय अक्ष के समांतर, समय अक्ष यानी कि जो समय का अक्ष होगा उसके पैरेलल समांतर एक रेखा ए बी, ए पॉइंट ए रहा आपका और बी पॉइंट ए रहा आपका, ठीक है, ए भी प्राप्त होगी जिसका ढलान जो होगा थीटा बराबर जीरो डिग्री होगा, अर्थात यहाँ पे जो वेग होगा वो बच्चों जीरो होगा, जैसा भी आपको समझाया कि वो वेग जीरो होगा जब चूंकि वो रुका हुआ होगा ना, ठीक है। दूसरी स्थिति देख लेते हैं बच्चों यहाँ पे। अगर दूसरी स्थिति के बारे में बच्चों हम यहाँ पे बात कर लेते हैं तो आप देख पा रहे होंगे कि समय बढ़ रहा है आपका, है ना, समय इंक्रीज हो रहा है और दूरी आपके ऊपर की तरफ बढ़ रही है, ठीक है। तो आपको जो लाइन, लाइन नजर आती है ये वाली, ये जो आपको लाइन नजर आ रही है ओ ओ सी जो लाइन नजर आ रही है, इसका मतलब ये होगा कि समय बढ़ जाने से उसकी स्थिति बदल गई है, और समय बढ़ जाने से या समय के बदल जाने से जब उसकी स्थिति बदल जाती है तो हम यहाँ पर बच्चों कहते हैं कि वो एक समान वेग से गतिमान होगा, है ना, एक समान वेग से बच्चों वो कैसा है, गतिमान है, ठीक है। और इस स्थिति में क्या होता है कि स्थिति समय ग्राफ जो होगा समय अक्ष से नियत ढलान वाली रेखा ओसी प्राप्त होती है, ठीक है। और उसके लिए जो थीटा की वैल्यू होगी बच्चों वो 90 डिग्री से आपकी कम होती है। जब आप ये एंगल निकालेंगे तो ये 90 डिग्री से कम आएगा, क्योंकि हम जो ग्राफ लेके चलते हैं बच्चों वो समय अक्ष से नापते हैं, यानी कि इस लाइन से नापेंगे एक्स एक्सिस से कि वो समय के साथ किसने कितने एंगल से जा रहा है, जिसका ढलान बच्चों 90 डिग्री से कम होता है। चित्र में आपको दिखा रखा है, चित्र आपको ये वाला बना रखा है, ठीक है। तो चलिए बच्चों आगे चल लेते हैं। आगे बच्चों देखिए यहाँ पे नंबर तीन में कि जब वस्तु एक समान ऋणात्मक गति वेग से गतिमान हो। अब ऋणात्मक के लिए कि जैसे आपको पता होगा कि बच्चों की मान लो उसकी स्थिति यहाँ पर थी, है ना, वो नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है, समय आपका इंक्रीज हो रहा है, लेकिन वो ढाल ढलान बच्चों कहाँ लेकर आ रहा है, नीचे की तरफ लेकर आ रहा है। तो उस केस में जो थीटा की वैल्यू होगी बच्चों वो नब्बे से ज्यादा हो जाएगी। तो उसका मतलब ये होगा कि वो गाड़ी तेजी से चल रही थी, है ना, या आप कह सकते हैं कि वो ऊपर स्थिति में था, वो जब समय बढ़ रहा होगा आपका तो नीचे की तरफ आएगा, और जब वो नीचे की तरफ आएगा इसका मतलब वो ऋणात्मक वेग से गतिमान होगा नीचे की तरफ आने के लिए। अर्थात वस्तु नियत वेग से निर्देश बिंदु की ओर लौट रही है, तब स्थिति समय ग्राफ समय अक्ष से नियत ऋणात्मक ढलान वाली रेखा डी डी यानी कि यहाँ से, और इसका मतलब बच्चों आपको हो जाएगा ये जो लाइन होगी आपकी ये इस तरीके से आएगी, डी है ना, डी से स्टार्ट होगा और ई की तरफ जा रहा होगा आपका, ठीक है, प्राप्त होती है जिसका ढलान 90 डिग्री से बच्चों अधिक होता है, ठीक। यानी कि अगर आपको ध्यान रखना है कि जब नेगेटिव वेग से कोई वस्तु आपकी गति करेगी तो उस केस में आपको जो ग्राफ आएगा ढलान आएगा वो नीचे की तरफ आएगा, ठीक है। और यह नंबर चार है वस्तु कि जब वस्तु आपकी अलग अलग वेग यानी कि परिवर्तित वेग से गति कर रही हो तो उस केस में क्या होगा कि मान लेते हैं कि यहाँ समय जैसे इंक्रीज हो रहा है तो समय इंक्रीज हो जाने से बच्चों आपकी एक लाइन यहाँ पे बन जाती है वाली। अगर आप इस पे एक्सिस ड्रॉ करते हैं तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जैसे समय बढ़ रहा है आपका तो वेग में परिवर्तन कम हो रहा है, यानी कि दूरी जैसे जा रही है वो कम चल रहा है। तो जब कम चलेगा समय के साथ में तो उसका मतलब वेग कम होगा, और जैसे समय थोड़ा सा और बढ़ा वो एकदम भागने लगा तो उस केस में उसका वेग बढ़ जाएगा। क्योंकि जो लाइन होती है बच्चों ढलान वाली, ये ग्राफ किसको रिप्रेजेंट करती है, वेग को रिप्रेजेंट करती है। तो उसका मतलब अगर आप देख पा रहे हैं कि थीटा टू की वैल्यू थीटा वन से ज़्यादा है तो उसका मतलब हम यहाँ पर कह सकते हैं कि यहाँ पर वेग बच्चों ज़्यादा होगा, यहाँ पर वेग कम होगा, समय आपका बढ़ रहा है। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि यहाँ पर जो गति हो रही है बच्चों वो परिवर्तित वेग से गति हो रही है, यानी कि जब वस्तु बढ़ते हुए वेग से गतिमान हो, यानी कि वस्तु का वेग बढ़ रहा होगा, वस्तु त्वरित गति करती है, तब स्थिति समय ग्राफ स्थिति समय अक्ष की ओर झुका हुआ झुकने वाली बढ़ते हुए ढलान वाली वक्र रेखा ओ एफ, ठीक है, ओ ये रहा और एफ ये रहा बच्चों, ठीक है, ओ एफ प्राप्त होती है जैसे आपको चित्र में दिखा रखा है, ठीक है। अब आगे चलते हैं बच्चों। अब यहाँ पर देखिए नंबर पांच में, अब जब नंबर पांच में बात करते हैं बच्चों यहाँ पे आपकी, तो उस केस में आपका आता है कि जब वस्तु घटते वेग से गतिमान हो, और घटते वेग से कैसे कि वो परिवर्तित वेग से गतिमान हो। जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं बच्चों कि समय बढ़ रहा है आपका, यहाँ पे आपको ये ढलान नजर आ रहा होगा ये वाला, ठीक है। इस केस में थीटा वन की वैल्यू जाती है, दूसरे में जब समय बढ़ता है आपका तो उस केस में वाला ढलान आ जाता है आपका। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि थीटा टू की वैल्यू कम होगी थीटा वन से, थीटा टू की वैल्यू कम होगी थीटा वन से, तो इस स्थिति में क्या होगा बच्चों, वस्तु मंदित गति करती है, मंदित यानी कि स्लो, धीरे धीरे करके वेग उसका कम हो रहा होगा। तब स्थिति समय ग्राफ समय अक्ष की ओर झुकने वाले यानी घटते ढलान वाले वक्र की ओर ओजी रेखा प्राप्त होती है। इस तरीके से जो आपका ग्राफ होगा बच्चों वो घट रहा होगा, ठीक है। पहले भी धीरे धीरे करके बढ़ रहा था, फिर धीरे धीरे करके वो कम होने लगेगा। इस तरीके से आपको बच्चों ग्राफ प्राप्त हो रहा है, ठीक है। और छठा वाली स्थिति क्या कहती है बच्चों कि जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि आपका समय कांस्टेंट हो गया, समय कांस्टेंट हो गया, और समय कांस्टेंट हो जाने से कोई भी आपका जो ऑब्जेक्ट था वो ऊपर की तरफ आपका इंक्रीज करने लग रहा है, ठीक है। इस केस में थीटा की जो वैल्यू थी आपकी बच्चों 90 डिग्री के इक्वल थी, ठीक है। तो क्या ये स्थिति संभव है कि समय आपका कांस्टेंट रहे और वस्तु चलती रहे? ये हो ही नहीं सकता ना, कि अगर कोई वस्तु गति कर रही है, कोई व्यक्ति चल रहा है, कोई गाड़ी या कोई भी ऑब्जेक्ट आपका मोशन में है, तो ऑब्वियसली बच्चों समय आपका इंक्रीज जरूर कर रहा होगा, क्योंकि समय एक ऐसा है कि जो आपके कंट्रोल में नहीं है, समय हमेशा चलता रहता है, ठीक है। तो अगर कोई यहाँ पर ये हमारे पास जो ग्राफ बना हुआ है ये कहना चाह रहा है आपसे कि आपका समय फिक्स हो गया, ठीक है। समय फिक्स का मतलब अगर आपसे एक नंबर दे दी जाए कि यहाँ से यहाँ से लेके यहाँ तक की जो वैल्यू है बच्चों वो बोल दे कि पाँच सेकंड का समय है, ठीक है। और जो ऑब्जेक्ट जा रहा है, मान लें कि यहाँ पर कहता है कि एक मीटर है, ये कहता है दो मीटर है, ये कहता है तीन मीटर है, ठीक है, ये कहता है चार मीटर है, तो उसी समय यानी कि पांचवें सेकंड में ही ये एक मीटर पे भी है, ये दो मीटर पे भी है, ये तीन मीटर पे भी है, ये चार मीटर पे भी है। तो इसका मतलब क्या है बच्चों कि ये जो ग्राफ हमारा बना हुआ है ये संभव ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। यानी कि ये असंभव स्थिति है कि समय कांस्टेंट हो जाए और आपकी डिस्टेंस इंक्रीज कर जाए, हो ही नहीं सकता है, ठीक है। तो जब वस्तु की स्थिति समय परिवर्तित हुए बिना, समय परिवर्तित हुए बिना यानी कि समय नहीं बदला, बिना परिवर्तित हुए बिना तेजी से परिवर्तित हो रही है, तब स्थिति समय ग्राफ समय स्थिति के सरल रेखा एच आई प्राप्त होती है। और व्यवहारिक रूप से बच्चों कैसी मैंने बताया अभी आपको, ये यह एक असंभव स्थिति, यानी कि ऐसा हो ही नहीं सकता है कि समय आपका कांस्टेंट हो जाए और आपकी डिस्टेंस इंक्रीज कर जाए, नहीं हो सकता, ठीक है। चलिए अब आगे चल लेते हैं। अब बच्चों जब आगे चलते हैं तो यहाँ पे आपका जैसे भी हमने स्टडी करी है बच्चों वो एक्स टी ग्राफ की स्टडी करी है, और जो बच्चों अब हम स्टडी करने वाले हैं यानी कि वी टी वेलोसिटी और टाइम ग्राफ, यानी कि वी टी ग्राफ की स्टडी करेंगे बच्चों, वी टी ग्राफ की स्टडी करेंगे। और वी टी ग्राफ की स्टडी करने में देखिए बच्चों क्या होगा, यहाँ पे आपके पास बच्चों वेग आएगा, और वेग में जब परिवर्तन होगा तो यहाँ पे बच्चों त्वरण आएगा आपका। तो यहाँ पे देखिए वेग समय ग्राफ क्या कहता है कि एक सरल रेखा में दिखाने के लिए आपको ध्यान रखना है कि अगर आपके पास में दो एक्सिस हैं, अगर आपके पास में बच्चों दो एक्सिस हैं वाली इस तरीके से, ठीक है, अगर आपने इसको बच्चों एक्स मान लिया है, इसको आपने वाई मान लिया है, तो ये कहना चाह रहा है कि आपको एक्स पे लेना होगा टाइम, यानी कि समय लेना होगा, और यहाँ पे आपको वाई पे लेना होगा वेग, ऊपर की तरफ वेग लेके चलेंगे। तो सिंपल सी बात आपको बस ये बताई गई है कि अगर आपको वीटी ग्राफ स्टडी करनी है तो आप एक्स एक्सिस पर आप समय को लेके चलेंगे और वाई एक्सिस पर आप वी को लेके चलेंगे, ठीक है। तो देखिए इसकी विशेष स्थितियां बच्चों, पहली वाली स्थिति क्या कहती है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि समय आपका कांस्टेंट, सॉरी समय आपका इंक्रीज कर रहा है, समय बढ़ रहा है, और मान लो कोई ऑब्जेक्ट आपका मोशन में है तो ये वेग है आपका। तो आप देखें बच्चों अगर यहाँ पे यहाँ से नंबर डाल दें कि समय की वैल्यू बच्चों यहाँ पे एक सेकंड थी और वेग की वैल्यू बच्चों यहाँ पे मान लें कि दो मीटर पर सेकंड है, और समय की वैल्यू बच्चों यहाँ पे अगर बोल दें कि चार सेकंड होगी, तो भी यहाँ पर वेग कितना है बच्चों, दो मीटर पर सेकंड है।
तो इसका मतलब क्या हो गया कि समय बढ़ रहा है परंतु वेग नहीं बढ़ रहा है। जब समय बदल रहा हो और वेग ना बदले तो हम यहाँ पर बच्चों कहते हैं कि वेग आपका हो जाएगा कांस्टेंट, नियत वेग से गति कर रही है ऑब्जेक्ट। यानी कि जब कोई वस्तु नियत वेग से गति करती है तो उस केस में उसकी जो ग्राफ होगा आपको वो समय अक्ष के साथ समांतर रेखा में आपको प्राप्त होगा। ये आपका जो ग्राफ बना है बच्चों वो नियत वेग से गति करने के लिए बना हुआ है, और जब वेग नहीं बदला तो उस केस में बच्चों त्वरण कितना हो जाएगा, यहाँ पे त्वरण इसका हो जाएगा जीरो। क्योंकि त्वरण कब आता है, वेग में परिवर्तन होगा तो त्वरण आएगा, और यहाँ तो वेग नियत हो गया। जब वेग नियत हो गया तो v की वैल्यू कैसी होगी बच्चों, यहाँ पे नियत, यानी कि कांस्टेंट हो गया। और जब वेग कांस्टेंट हो गया तो उसका मतलब क्लियर हो गया कि वेग अगर कांस्टेंट है तो त्वरण आपका बच्चों जीरो हो जाएगा। ठीक है कि जब वस्तु नियत वेग अर्थात शून्य त्वरण से गतिशील होती है तब आपका वेग समय ग्राफ समय अक्ष के समांतर एक सरल रेखा ए बी आपको प्राप्त होती है। ठीक है, आगे चल लेते हैं बच्चों। अब जैसे आगे देख लेते हैं यहाँ पे कि आपको दिखाई दे रही होगी एक सरल रेखा यहाँ पे, तो इसका मतलब यहाँ पर ये हो गया कि जैसे जैसे समय बदल रहा है उस केस में आपका बच्चों यहाँ पे वेग भी बदल रहा होगा। लेकिन वेग जब बदलता है आपको बच्चों यहाँ पे आपको एक सरल रेखा प्राप्त होती है, है ना। यानी कि हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जो सरल रेखा होगी बच्चों आपकी वो ओ और ये जो पॉइंट आपके पास में ओ ए प्राप्त होती है। और जब समय बढ़ रहा हो वेग भी उसी अनुपात में बढ़ता है, तो उस केस में आपको एक सरल रेखा जो प्राप्त होती है वो किसको रिप्रेजेंट करती है बच्चों, नियत त्वरण। यानी कि वेग यहाँ पे बदल रहा है बच्चों, वेग परिवर्तित हो रहा है, है ना, लेकिन त्वरण कैसे हो जाएगा बच्चों, नियत। क्योंकि जब भी आप त्वरण निकालेंगे किसी पॉइंट पर तो आपको हमेशा वैल्यू कांस्टेंट निकल कर ये वाली आएगी। ठीक है, ये वाली जो वैल्यू होगी बच्चों आपकी, जैसे ये वाली वैल्यू होगी वो कांस्टेंट निकल कर आएगी एक सीधी सरल रेखा के लिए। क्योंकि जो ढाल होता है बच्चों वो वीटी ग्राफ में किसको रिप्रेजेंट करता है, त्वरण को। जब वस्तु विराम अवस्था से गति प्रारंभ कर नियत धनात्मक त्वरण से, नियत धनात्मक का मतलब चूंकि ऊपर की तरफ वेग आपका बढ़ रहा है, है ना, तो उस केस में जो आपका त्वरण होगा वो बच्चों पॉजिटिव होगा। तब वेग समय ग्राफ मूल बिंदु से प्रारंभ होने वाली एक सरल रेखा यानी कि ओ ए, जिसका समय अक्ष से झुकाव कोण वक्र पर 90 डिग्री से बच्चों कम होता है। ठीक है, दूसरा यहाँ पे देखेंगे बच्चों, जब वस्तु किसी प्रारंभिक वेग से गति प्रारंभ करती है, यानी कि स्टार्टिंग में ही उसका बच्चों यहाँ पर वेग कुछ ना कुछ रहा होगा, है ना, और समय जब इंक्रीज होता है बच्चों आपका तो वो प्रारंभिक वेग से गति करती है, यानी कि यहाँ पे u की वैल्यू जीरो नहीं होगी, जीरो नहीं होगी, यानी कि कुछ ना कुछ मान होगा, कुछ मान अवश्य होगा, ठीक है। तो यानी कि उसका वेग जीरो नहीं है। प्रारंभिक वेग से गति प्रारंभ कर नियत धनात्मक त्वरण से गति करती है, तब भी उस केस में आपका जो वेग समय ग्राफ होगा मूल बिंदु पर ना होकर बच्चों वो किसी ना किसी पॉइंट यानी कि जो आपका वाई एक्सिस था उस पॉइंट पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। फिर भी यहाँ पर भी जो कोण होगा बच्चों आपका थीटा की वैल्यू जो 90 डिग्री से आपकी कम ही होगी, ठीक है। चलिए बच्चों अब आगे चल लेते हैं। ये ग्राफ बच्चों एग्जाम में आते हैं, आपको ध्यान से इसको स्टडी करना है। ये ग्राफ बच्चों आपको बताता है कि यदि आपका समय बढ़ रहा है और वेग आपका घट रहा है तो उस केस में नियत त्वरण होगा, लेकिन कैसा होगा, ऋणात्मक होगा, ठीक है। और ऋणात्मक होगा तो थीटा की वैल्यू बच्चों 90 डिग्री से यहाँ पर आपकी ज्यादा होगी। जब वस्तु किसी निश्चित प्रारंभिक वेग से प्रारंभ कर नियत ऋणात्मक त्वरण, यानी कि अगर ग्राफ आपका बच्चों नीचे की तरफ आ रहा है, इसका मतलब आपका त्वरण कैसा होगा बच्चों, नेगेटिव होगा, आपको ये याद रखना है। दूसरा यहाँ पे देखेंगे, जब वस्तु किसी निश्चित, जब वस्तु किसी निश्चित ऋणात्मक वेग से गति यानी कि नीचे से गति प्रारंभ हो रही तो ऑटोमेटिकली बच्चों इसका जो वेग होगा वो ऑटोमेटिकली नेगेटिव हो गया, ठीक है। निश्चित ऋणात्मक वेग से गति प्रारंभ कर नियत ऋणात्मक त्वरण से गति करती है, तब वेग समय ग्राफ एक सरल रेखा ई एफ प्राप्त होती है, जिसका समय अक्ष से झुकाव कोण अर्थात वक्र का जो ढलान होगा बच्चों 90 डिग्री से अधिक होता है। इस केस में यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये वाला कोण आपका 90 डिग्री से बच्चों आपको ज्यादा नजर आएगा, ठीक है। चलिए अब आगे चले थे कि जब वस्तु किसी निश्चित धनात्मक वेग से गति प्रारंभ कर नियत ऋणात्मक त्वरण से गति प्रारंभ करते हुए ऋणात्मक वेग प्राप्त कर लेती है, जैसा इस ग्राफ में आप देख पा रहे हैं, इसका मतलब ये बच्चों यहाँ पर ये हो जाता है कि आपके पास में कोई ऑब्जेक्ट था, यहाँ से पॉजिटिव वेग से चला और कांस्टेंट यानी कि नियत है ना, नियत वेग था आपका, ठीक है, पॉजिटिव वेग से चला लेकिन ऋणात्मक त्वरण था और ऋणात्मक त्वरण प्राप्त करते करते बच्चों नीचे की तरफ आ गया, ठीक है। और नीचे की तरफ जैसे ही आएगा तो इसका मतलब जैसे वो नीचे आ जाएगा इसका मतलब उसने नेगेटिव वेग को भी प्राप्त कर लिया, ऋणात्मक वेग प्राप्त कर लिया, ठीक है। तब उस केस में आपको जो ढलान जाएगा बच्चों, ग्राफ जो जाएगा वो आपको इस स्थिति में जाएगा, ठीक है। त्वरण से गति प्रारंभ करते हुए ऋणात्मक वेग को प्राप्त कर लेती है, तब वेग समय ग्राफ एक सरल रेखा जी एच प्राप्त होती है, जिसका समय अक्ष से झुकाव कोण अर्थात वक्र का ढलान 90 डिग्री से बच्चों अधिक होता है, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे जब वस्तु विराम अवस्था से गति प्रारंभ करती है, विराम अवस्था यानी कि यहाँ से प्रारंभ करती है, और इस केस में आप देखेंगे कि समय के साथ यहाँ पे वेग में परिवर्तन कम हुआ है, तो यहाँ पे वेग में परिवर्तन कम होने का मतलब है कि यहाँ पे जो त्वरण होगा आपका, अगर वन मान लूँ मैं इसको, फिर यहाँ पे परिवर्तन ज़्यादा हो गया तो यहाँ पे जो त्वरण होगा टी ए टू, तो उस केस में हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जब वेग में परिवर्तन ज़्यादा होगा समय कम में, तो ऑटोमेटिकली ए टू की जो वैल्यू होगी बच्चों ए वन से ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। तो इस स्थिति में आपको यह हो जाता है कि जब वस्तु विराम अवस्था से गति प्रारंभ कर नियंत्रण बढ़ते हुए परिवर्तित त्वरण से गति करती है, ठीक है, तो उस केस में आपको बच्चों ऐसा ग्राफ नजर आएगा। अब आगे चल लेते हैं बच्चों। जब वस्तु विराम अवस्था से गति प्रारंभ करते हुए ऋणात्मक घटते हुए परिवर्तित त्वरण, यानी कि जब घट रहा होगा वेग तो उस केस में बच्चों आपका ग्राफ इस तरीके से आएगा, और अगर आपके पास में ग्राफ इस तरीके से आता है तो ये बढ़ता हुआ होगा, ठीक है, और इस तरीके से अगर जाता है तो ये घटता हुआ होगा, ठीक है। और जैसे आपको नौवें पॉइंट में दिखा रखा है बच्चों कि यदि वस्तु का वेग समय के समय परिवर्तन नहीं हो रहा, जब समय परिवर्तन नहीं हो रहा तो वेग कैसे बदल सकता है। यहाँ पर ये जो ग्राफ आपको दिखा रहा है बच्चों, ये दिखा रहा है कि समय कांस्टेंट हो गया, पाँच सेकंड पे आपका जो वेग था वो मान लेते हैं कि दो मीटर पर सेकंड रहा होगा, दो मीटर पर सेकंड रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर चार रहा होगा, चार मीटर पर सेकंड, यहाँ पे आठ रहा होगा। तो क्या ये पॉसिबल हो सकता है कि समय कांस्टेंट हो जाए और आपका वेग बदलता रहे? नहीं हो सकता ना, क्योंकि समय बदलेगा तो वेग बदल सकता है बच्चों, ठीक है। तो इसका मतलब ये जो ग्राफ आपके पास बना हुआ है ये संभव ही नहीं है, ये एक ऐसी स्थिति जो असंभव होगी, ठीक है। तो ग्राफ थे बच्चों, आपको उनको स्टडी करना था, इनसे रिलेटिव कुछ क्वेश्चन जैसे आपके बोर्ड के एग्जाम में या होम एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट सवाल है आपका, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि चाल समय, चाल समय यानी कि वी और टी, वी टी ग्राफ का जो ढाल होता है किसको प्रदर्शित करता है? तो जो वी टी ग्राफ का ढाल होता है बच्चों वो त्वरण को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। अब जैसे देखिए यहाँ पे एम के एस पद्धति में त्वरण का मात्रक क्या होता है बच्चों? एम के एस पद्धति में मात्रक होता है त्वरण का मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, ठीक है। आगे चले हैं बच्चों, चलिए तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट लेक्चर में। हैप्पी लर्निंग, धन्यवाद।